Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. क्या हाल है आप लोगों के? सबसे पहले तो ये बताओ, ये मौज मस्ती हो रही है कि नहीं? पढ़ाई में मजा तो यार तभी आता है जब मौज मस्ती के साथ की जाए। अपन को देखो जी, चैप्टर 4 पढ़ रहे हैं आज, what books and burials tell us. और पूरे यूट्यूब पे भाई इतने मस्त तरीके से शायद ही कोई पढ़ाएगा, मतलब शायद ही कोई पढ़ाएगा, क्योंकि अपन इतने चिल से पढ़ते हैं कि लगता ही नहीं कुछ बहुत हैवी पढ़ रहे हैं, ऐसा लगता है बातें हो रही हैं और बीच बीच में पढ़ाई हो जाती है। चैप्टर बहुत मज़ेदार है, बहुत ही मज़ेदार है। What books and burials, तो वो चीज़ें, किताबें जो हमें मिली हैं सालों पुरानी, और बरियल्स जो चीज़ें हमें ज़मीन के अंदर से मिली हैं, वो हमें क्या-क्या बताती हैं, इसके बारे में ये चैप्टर है। सबसे पहले बात करेंगे one of the oldest books in the world. हमारी इस पूरे यूनिवर्स में, क्या बोल रहा हूँ यूनिवर्स क्या, हमारे अर्थ पे हमें जितनी भी बुक्स मिली है उनमें से सबसे पुरानी कोई तो बुक होगी, उसकी बात करते हैं। The oldest book known everywhere throughout the world should be that of Vedas. तो भाई क्या कहा जा रहा है कि इस दुनिया में जो सबसे पुरानी किताबें हैं ना, उनमें से कौन सी होंगी? वेदास होंगी, Veda. They were written around 3000 years ago and are the earliest literary source available. कहा जाता है कि लगभग ये 3000 साल पुरानी है और ये सबसे पुराना लिटरेरी सोर्स है। लिटरेरी मतलब लिखा हुआ सोर्स है। अब बात करते हैं वेदास की। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्यों इंपॉर्टेंट है भाई? क्योंकि ये हमारे देश की हिस्ट्री है, रिच कल्चर जो इसे कहते हैं ना हमारे देश का, वो इसी वेदास में से निकला है। अब देखते हैं द वर्ड वेद, जिसको वेदा है, इंग्लिश में वेदा बोलते हैं, हिंदी में इसे पढ़ते हैं वेद। तो आप भी मेरी तरह भारतीय हैं तो आप इसे बोलिए वेद, जिसका मतलब होता है knowledge. There are 4 Veda, Rigveda, Samaveda, Yajurveda and Atharvaveda. तो हमारे धर्म के अकॉर्डिंग ना, हमारे हिस्ट्री के अकॉर्डिंग चार अलग-अलग किताबें मिली हैं और ये चार अलग-अलग किताबों के चार अलग-अलग नाम हैं, ऋग, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। हर किताब में अलग-अलग टॉपिक्स कवर किए गए हैं। इसमें से जो ऋग्वेद है ना, वो सबसे पुरानी है और ये लगभग 3500 साल पहले बनी थी। The hymns have been compared by, compared नहीं हुआ यहाँ पे, एक्चुअली ये होगा बनाई किसने थी। हाइम्स जो थी वो, वो प्रिपेयर्ड बाय सेजेस। सेजेस किसे कहते हैं? पंडित जो होते हैं ना, जो ऋषि मुनि होते हैं, उन्हें कहते हैं सेजेस। हाइम्स क्या होता है भैया? इसमें जो लाइन होती है वेदों में, वो ऐसे नहीं होती कि आप थ्योरी ऐसे लिखा होता है, एक्चुअली वो जैसे रामायण होती है, किसी के आपके घर में रामायण होती होगी तो आपने सुना होगा ना, ऐसे ऐसे गाने, गा, गाने के फॉर्म में होता है ये, तो वो होती है हाइम। तो ये लिखी होती है ऋषि मुनियों ने। These psalms were recounted and gone starting with one age then on to the next until the point when they were composed down. तो क्या मतलब है, ये ऐसा ब्रह्म ज्ञान था। ब्रह्म ज्ञान मतलब ऐसा ज्ञान जो मतलब बहुत ही स्पेशल लेवल जो ज्ञान होता है ना, वो बहुत सालों तक एक दूसरे को देते गए, मतलब ट्रेडिशंस आफ्टर ट्रेडिशन के दादाजी ने अपने पोते को दिया, पोते ने फिर अपने पोते को, इस तरह से उस पॉइंट तक ये चीज़ चली कि जब तक ये लिखी नहीं गई फाइनली ऋग्वेद में।
These hymns are in acclaim of various divine beings, for example Indra. अब ये जो इसमें मिली है ना, इसके जो सोर्सेज हैं, इसी में हमें पहली बार भगवान, जैसा जैसे आज के टाइम पे हम भगवान कहते हैं ना, हम मानते हैं अलग-अलग भगवान, वो हमें कहाँ से पता चले? इंद्रदेव, कृष्णदेव, कृष्ण भगवान, विष्णु भगवान, ये सब हमें कहाँ से पता चले? ऋग्वेद से पता चले। इंद्र का जो सबसे पहली बार नाम आया ऋग्वेद में आया। अग्नि भगवान, वरुण, और ऐसे हजारों करोड़ों हमें भगवानों के रेफरेंसेस इन्हीं बुक्स में मिले हैं। Do you understand that very clearly? चलो शाबाश। अब बात करते हैं how do historian study the Rigveda. भाई ऋग्वेद एक हिंदू धर्म की बात करें तो बहुत सारी चीजें बताती है, बट लेट्स अंडरस्टैंड कि हिस्टोरियंस ने इसे किस तरीके से रीड करा। So while learning about the past, students of history explain, examined written sources. तो जब पास्ट की स्टडी कर रहे थे, तो भाई जब पास्ट के बारे में वो पढ़ रहे थे ना, सीख रहे थे, तो उन लोगों ने क्या एग्जामिन करे? उन्होंने रिटन सोर्सेज जो कि वेद थे ना, उनको एग्जामिन करना शुरू करा। They examined the Rigveda. A large portion of the psalms in Rigveda were as exchanges. अब इस चीज को ध्यान से समझो, बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। तो देखो क्या मतलब है इस लाइन का, एग्जामिन द ऋग्वेद। जब उन्होंने ऋग्वेद को पढ़ा तो उन्होंने एक चीज पता चली कि ज्यादातर स्लैम्स जो वर्ड है ना, ये वर्ड आपका कहाँ से आता है? ये वर्ड आपका है बाइबल से आता है। इसको हिंदी में ट्रांसलेट करें तो आप समझ सकते हो श्लोक। श्लोक है हमारी ऋग्वेद में बहुत सारे। वर एज एक्सचेंजेस। अब इस लाइन का मतलब क्या है? वो है डायलॉग के फॉर्म में, मतलब एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से बात कर रहा है और उनके जो बीच की कन्वर्सेशंस है ना, वो रिकॉर्डेड है। और ये कन्वर्सेशन कोई ऐसे नहीं है नॉर्मल आप बातचीत चल रही है यार दोस्तों में, it is actually between gods और रिवर्स और mountains and such divine things. So you understand right? Historian study these exchanges to arrive at conclusion. अब वो क्या करते हैं, इन सारे डायलॉग्स को पढ़ते हैं, समझते हैं and then come to a conclusion, और फिर उन पर बुक्स लिखी जाती हैं। Is that very clear? शाबाश। चलो अब कैटल, हॉर्सेज एंड चैरियट्स की बात करते हैं। कैटल उस समय ना जानवरों का बहुत, मतलब जो बुक आपने मिली है हमें उसमें बहुत सारी चीज़ें मिली है। Most petitions in the Rigveda. अब अगेन पिटिशंस वर्ड आ रहा है, आप इसको समझो श्लोक, जितने भी श्लोक थे ऋग्वेद में are for cows, kids and steeds, इन सारे बच्चों के बारे में, काउज के बारे में और जानवरों के बारे में। Horses were burdened to chariots and utilised as a part of fights. उस समय देखो बर्डन वर्ड यहाँ पे गलत हो जाएगा, एक्चुअली वहां पे ना हॉर्सेस को यूज किया जाता था। आपने बाहुबली मूवी देखी होगी, तो बाहुबली में जो रथ थे उनके आगे घोड़े लगे रहते थे, तो वो घोड़े कोई आम घोड़े नहीं भाई, वो शाही घोड़े होते हैं जो लड़-, लड़ाई वगैरह में काम आते हैं। Battles planned to catch dairy cattle arrive field, arrive field water individuals. भाई बैटल्स प्लान्ड मतलब उन्होंने क्या है, इन किताबों में बहुत गजब गजब की चीज़ें हैं, जैसे कि क्या अगर आपको कैटल पकड़नी है या फिर आपको किसी चीज़ पे फील्ड पहुंचना है या वाटर के लिए इंडिविजुअल्स, लड़ाइयाँ, हर चीज़ के लिए जो बैटल्स हैं वो यहाँ पे कैसे प्लानिंग की जाती है, ये सब कुछ है। A part of the riches was utilised for performing यज्ञ। यजनास क्या होता है हिंदी में बोलो यज्ञ, यज्ञ होते हैं ना, सैक्रिफाइसेस भी कहते हैं, in which offerings were put into flame for divine beings include ghee, grain, uncommon creatures. इतनी हाई फाई इंग्लिश जो लिखी है ना, एकदम आसान भाषा में बताऊं तो भाई उसमें बहुत सारे ऐसे हमको कल्चरल चीज़ें भी बताई गई हैं कि यज्ञ कैसे परफॉर्म होने, कौन सा यज्ञ कैसे करना है, शादी के लिए कैसे यज्ञ होता है, किसी और चीज़ के लिए कैसे यज्ञ होता है, जिसमें हम क्या करते हैं, ऑफरिंग करते हैं भगवान जी को, कभी घी, कभी अनाज, कभी बहुत सारी चीज़ें भी, मतलब कभी कभी बलि भी चढ़ाते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं words to describe people. In book में हमें क्या पता चलता है, पॉलिटिकल लाइफ के बारे में बात करेंगे। The Vedas even educate us concerning political existence of this sage. अब ये जो वेद है ना, ये हमें इस सब चीज़ों के बारे में भी सिखाते हैं कि उस समय जो सेजेस थे, यानी कि जो ऋषि थे, उनकी पॉलिटिकल एग्जिस्टेंस क्या थी। A head of state was called raja. उस समय ही हमने पहली बार सीखा कि किसी स्टेट का जो हेड होता है ना, उसे कहते हैं राजा, जैसे आज किंग बोलते हैं ना। The raja had no capital, castles, armed forces और ideal to gather charges. The raja had no capital. अब सिंपल सी बात है, राजा को जरूर नहीं कि उसके पास कैपिटल हो या कासल्स हो या आर्म्ड फोर्सेज हो, बट जनरली ये सारी चीज़ें उसके पास होती थी और तब भी वो राजा होता था। ऑक्यूपेशंस की बात करें तो क्या थी उस समय की, agriculture, cattle rearing, chariot production, chariot production मतलब रथ बनाना, सेरामिक्स बर्तन बनाना, jewellery production, tanning and metal work were the primary occupation. अब बात करते हैं दास और दासीज की। While Aryans created Vedas, another gathering of individuals restricted to Vedas which were called das और दास्यूज, जिसे आप दासीज भी बोल सकते हैं। तो उस समय एक और वर्ण था। वर्ण क्या होता है, is a section of society, वर्ण कहते हैं इंग्लिश में। तो वो क्या थे, वो दास थे, वो मतलब जो नौकर का काम करते थे ना उस समय की सोसाइटी में, उनको इस कैटेगरी में स्लेव थे वो, ठीक है, और वो भी वेदा में ही हमको पता चले। अब बात करते हैं साइलेंट सेंटिनल्स की, द स्टोरी ऑफ मेगालिथ क्या है ये। So archaeologist expect that items found with a skeleton likely had a place with a dead individual. अब सिंपल सी बात है, जब आर्कियोलॉजिस्ट ने रिसर्च करी, ज़मीन खोदी, तो उन्हें ऐसी चीज़ें मिली जिसमें स्केलेटन मिला, मतलब हड्डी मिली, likely had a place with the dead people. अब सिंपल सी बात है, उससे पता चलता है कि ये जो जगह है ना, इसका कुछ तो लेना देना है डेड लोगों से, मतलब या तो ये बरियल साइट हो सकती है, मतलब जहाँ पे लोगों को दफनाया जाता है, या कुछ भी ऐसा जहाँ पे डेड लोगों का कुछ तो सीन है। In Brahmagiri, a skeleton was discovered with 33 gold dots, 2 stone globules and 1 conch shell through other skeleton just had a pot. दो। तो भाई देखो, एक बड़ी गजब की चीज़ हुई। एक बार ब्रह्मगिरी नाम की जगह पे ना खुदाई चल रही थी, आर्कियोलॉजिस्ट एक्सकवेशन हो रहा था, मतलब लोग हिस्ट्री के लिए जो रिसर्च करते हैं ना, तो वहां पे एक स्केलेटन मिला बड़ा गजब का, जिसके साथ 33 गोल्ड डॉट्स मिले, मतलब गोल्ड सिक्के जो बोल सकते हो, तो स्टोन के ग्लोब्यूल्स, बड़े सुंदर सुंदर स्टोन थे, और एक कॉन्च शेल, शेल मतलब जो आपने सी जो होता है ना, सी से निकलता है शेल वो, और वहीं पे जितने भी अदर स्केलेटन थे उनके पास सिंपल एक पॉट रखा हुआ था। अब इससे हमें क्या पता चलता है? This shows the distinction in status among the general population who were covered. अब इससे पता चलता है कि एक डिस्टिंक्शन था, एक डिफरेंस था स्टेटस में लोगों के in the general population. Some were rich while other were poor. समझ में आ गया ना? इससे ये चीज़ें हमें कैसे पता चली कि भाई हमारी सोसाइटी में क्या चला आ रहा है, इन्हीं इन्हीं चीज़ों ने हमें बताया। Sometimes stone monuments have more than one skeleton. कई बार कुछ ऐसे मॉन्यूमेंट्स भी मिले जहां पे एक से ज़्यादा स्केलेटन थे। It demonstrates that individuals having a place with a similar family were covered at same place, however at various circumstances. तो क्या सीन था ये? पहले ये भी हो सकता है, ऐसा माना जाता है कि एक फैमिली बरियल हाउस बना दिया, मतलब जितने भी आपके आने वाले खानदान के वंशज होंगे उन सबको वहीं पे दफनाया जाएगा। तो एक ही घर में कई सारी बॉडीज मिली जब आप आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन हुआ, इससे ये सारी चीज़ें सामने आई। Special burials occurred at Inamgaon. Inamgaon नाम की एक जगह थी, हिस्ट्री बुक में आपके दे रखा है, वहां पे स्पेशल बरियल्स मिले थे। Animals were utilized as food. Skeletal studies inform us regarding better method for recognizing dead bodies. Dead bodies. अब सिंपल सी बात है, साइंस जो है, स्केलेटल साइंस जो है, उसके थ्रू ही हमें पता चल पाया है कि इन डेड बॉडीज को हम और ज़्यादा अच्छे से पहचान पा रहे हैं कि ये कब की हैं, ये कैसे दफनाई गई है ना। उसके साथ आपको पता है एनिमल्स को भी, डेड एनिमल्स को भी दफनाया जाता था, ऐसे बोल के कि ये खाने का काम करेंगी, इनके जो इनका सफ़र होगा दूसरे जन्म में जाने के लिए, उस सफ़र में ऐसी ऐसी मान्यताएं थी उस समय, ठीक है। तो बस आई होप आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा। इसी के साथ चैप्टर एंड में हम पहुंच चुके हैं। स्टिल अगर आप चाहते हो सुपर डुपर कॉन्फिडेंस के साथ इस चैप्टर को अटेम्प्ट करना अपने पेपर में, तो आपके सामने वीडियो आ रही होगी क्वेश्चन आंसर्स की, उसे डेफिनेटली डेफिनेटली जाके सबको देखना है। ये भाई प्रॉमिस करो देखोगे, शाबाश। चलो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, सब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा किसका वेट करो, सब्सक्राइब मारो, शाबाश। मिलते हैं जी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए।